हाँ जी नमस्कार दोस्तों, मैं सुमन कुमार स्वागत करता हूं आपको हमारे YouTube channel ABHYAAS EDUCATION में। और गाइज़, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि part-2 का जो वीडियो है वो अपलोड हो चुकी है। यदि आपने part-2 का वीडियो देखा नहीं है तो part-2 का वीडियो देख लीजिए। यहाँ पर आई बटन पर लिंक दिया गया होगा, या तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आप समझेंगे तब आपको यहाँ पर ये जो part-3 है वो पूरा क्लियर रूप से समझने, समझ में आएगा। क्योंकि part-3 जो हम लोग का, यानी कि अभी जो वीडियो बन रही है, ये वीडियो में हम आपको बेसिकली क्या कर रहे हैं, न्यूमेरिकल और थ्योरी दोनों बता रहे हैं, इसलिए आपको जो है part-2 को देखना ज़रूरी पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए, जहाँ से हमने कल एंड करा था और हमने कूलाम का नियम पढ़ा के आपको प-, अ, कंप्लीट करा था, और यहाँ पे हमने आपको एक इक्वेशन बताया था कि F equal to K into Q1 into Q2 बटे आर स्क्वायर। ये कैसे आया था, जाओ जल्दी से part-2 वाला वीडियो देखो, क्लियर है। तो चलिए, आज का जो टॉपिक है हम लोग का न्यूमेरिकल और साथ ही साथ थ्योरी चलेगा। तो चलिए, आगे आने वाला जो न्यूमेरिकल है वो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ये किसी विद्युत बल्ब के तंतु से 0.5 एम्पियर विद्युत धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है तो विद्युत परिपथ में प्रवाहित आवेश का परिमाण ज्ञात करें। That means कि फिर प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो बोला गया कि कितना आवेश प्रवाहित होगा, है ना, यानी कि चार्ज पूछ रहा। तो हमने पिछला क्लास में आपको फॉर्मूला पढ़ा था, I बराबर Q बटे T, है ना, I बराबर Q बटे T। तो यहाँ पर जो है हमसे पूछ रहा है आवेश कितना हो गया, यानी Q बराबर पूछ रहा है, तो Q बराबर डेफिनेटली फॉर्मूला क्या हो जाएगा, I into T, यही फॉर्मूला होगा, है ना। विद्युत धारा का जो पहला फर्स्ट जो फॉर्मूला हमने आपको पढ़ाया था, याद है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो धारा है वो 0.5 एम्पियर है और जो टाइम है वो 10 मिनट है। तो मिनट को हम लोग यहाँ पढ़ाए थे ना विद्युत धारा में कि इकाई समय में, तो इसलिए हम लोग को टाइम जो है वो सेकंड में निकालना पड़ेगा। तो 600 सेकंड हो गया, क्योंकि 10 मिनट बराबर 10 गुना 60 सेकंड, तो 600 सेकंड। तो आवेश यानी Q बराबर I into T, I का मान है इतना और Q का मान है, सॉरी T का मान है 600 सेकंड। जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो, अ, 300 कूलाम आंसर होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा क्वेश्चन है वो बोल रहा है किसी विद्युत मोटर 500 कूलाम का आवेश 12 मिनट तक प्रवाहित करती है तो इस परिपथ में विद्युत धारा परिकलित करें, है ना भाई। तो कितना इजीली है कि यहाँ 500 कूलाम बोल रहा, मतलब Q का मान दे दिया 500 कूलाम, है ना। दूसरा टाइम दे रखा है आपको 12 minute, same to same question है।
तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि कितना विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है ना, तो Q बराबर 500 कूलम और टाइम बराबर आपका दिया हुआ है बारह मिनट, तो बारह मिनट गुना साठ सेकंड तो सात सौ बीस सेकंड हो गया। आई बराबर क्या फॉर्मूला हमने जस्ट पढ़ा था, आई बराबर क्यू बटे टी, पाँच सौ बटे सात सौ बीस, जब इसको कटाएंगे तो zero point six nine ampere होगा। क्लियर। तो एम्पियर क्यों होगा, क्योंकि विद्युत धारा का ऐसा मात्रा का एम्पियर होता था, है ना भाई। होप आपको समझ में आया होगा। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर ये है कि कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र के साथ संयोजित है, इस बल्ब से 0.50 एम्पियर धारा प्रवाहित होती है, तो बल्ब का प्रतिरोध ज्ञात करें। बल्ब का प्रतिरोध, इसका मतलब यहाँ पे पूछ रहा आर का वैल्यू कितना होगा, तो आर का वैल्यू निकालने बोल रहा है। और हमने आर का जो फॉर्मूला पढ़ाया था ओम का नियम में, आर बराबर क्या होता था, तो V बटे आई, ओम के नियम से, याद है। क्लियर है, ये फॉर्मूला हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो क्लियर, सबसे पहले एक चीज़ तो ध्यान देना चाहिए आप लोगों को, ये बात क्लियर हो जाना चाहिए क्या दिया है क्वेश्चन में। न्यूमेरिकल बहुत ईजी है, लेकिन आप यदि बेस पूरा शुरुआत से यदि आप पढ़ते हैं और चैप्टर को डिस्कस करके समझते हैं तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। क्लियर है। तो आइए, विद्युत बल्ब जो है 220 वोल्ट का जो है विद्युत, कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट का, यानी कि वोल्टेज का वैल्यू दिया, V का वैल्यू 220 वोल्ट, और उस बल्ब से 0.5 एम्पियर का धारा प्रवाहित हो रहा है, इसका मतलब I का भी मान दे रखा है। तो आपसे अब क्या बोल रहा है कि कितना प्रतिरोध होगा, तो प्रतिरोध बराबर आर बराबर फॉर्मूला V बटे आई, ठीक है ना। तो V 220 वोल्ट हो गया और यहाँ मल्टीप्लाई गलती से हो गया, तो 220 बटे 0.5, यहाँ से एक पॉइंट को उड़ाएंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो आप जानते हैं ऊपर में टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। That means कि मैं आपको फिर से समझा देता हूँ, यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ है कि ये जो है डिवाइड है, यानी 220 अपॉन ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ जब पॉइंट है, ये पॉइंट को हम लोग क्या कर रहे हैं, हटा रहे हैं, तो डेफिनेटली यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा टेन से, है ना जी। तो हो जाएगा बाईस दो सौ बीस गुना दस, तो बाईस सौ बटे फाइव, बाईस सौ बटे पाँच है, है ना। अब आप ध्यान देंगे, जब इसको डिवाइड करेंगे बाईस सौ को पाँच से, तो आपका जो आंसर होगा वो चार सौ चालीस ओम, फोर फोर्टी ओम आएगा। क्लियर है। चलिए, आई होप आपको ये बात समझ में आई होंगी। नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर ये है कि नौ वोल्ट का बैटरी से किसी बारह ओम होगा, बारह ओम, सॉरी फॉर मिस्टेक, बारह ओम का प्रतिरोध के साथ संयोजित किया जाता है, तो इस संयोजन में, थोड़ा मिस्टेक इसमें भी, इस संयोजन में या संयोजन में प्राप्त धारा क्या होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ बारह ओम दिया है प्रतिरोध का मान और वोल्टेज भी का मान दे दिया है नौ वोल्ट, तो धारा पूछ रहा तो ओम के नियम से, है ना, ओम का जो नियम था, ओम का नियम क्या बोलता है कि I equal to V बटे आर, यस की नो। तो वी का वैल्यू है नाइन और आर का वैल्यू है ट्वेल्व, नाइन बटे ट्वेल्व। जब आप इसको कैंसिल आउट करिएगा तो तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन बटे चार, इसको डिवाइड करिएगा चार से तीन को जीरो पॉइंट सेवन फाइव बार में आपका कटेगा। क्लियर है? होप कि आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, आ गया होगा। चलिए अगला जो क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं। क्लियर है? विद्युत टोस्टर तथा विद्युत इस्त्री का तापन अवयव शुद्ध धातु का न बनाकर मिश्र धातु का क्यों बनाया जाता है? विद्युत टोस्टर यानी कि जैसे हो गया हीटर या फिर जिसमें ब्रेड वगैरह पकाते हैं उसको हम लोग टोस्टर कहते हैं, या फिर विद्युत इस्त्री, इस्त्री मतलब हो गया आयरन। जितना भी इस तरह का इलेक्ट्रिक गैजेट है लाइक हीटर, टोस्टर, टेस्टर नहीं टोस्टर, ठीक है ना, आयरन, गीजर, ये सभी जो भी तापन अवयव है, मतलब जिसमें जो भी जो चीज़ गर्म होता है उसका तापन अवयव को मिश्र धातु का बनाया जाता है, है ना। तो मिश्र धातु का क्यों बनाया जाता है, वहाँ पर शुद्ध धातु का क्यों नहीं बनाया जाता है? इसलिए नहीं बनाया जाता क्योंकि आप क्लियर रूप से समझिए, आपको बिल्कुल भी रटने की आवश्यकता नहीं है। याद रखिएगा, जो भी मिश्र धातु होता है उसका प्रतिरोधकता ज़्यादा होता है, जो भी मिश्र धातु होता है उसका प्रतिरोधकता ज़्यादा होता है, और शुद्ध धातु का प्रतिरोधकता क्या होता है, कम होता है। जब प्रतिरोधकता कम होगा तो करंट ज़्यादा पास होगा, और जब प्रतिरोधकता ज़्यादा होगा तो करंट कम पास होगा। मतलब करंट जाएगा तो वहाँ पर जो सिचुएशन होगा वो फोर फोर्टी वगैरह का सिचुएशन ऐसा नहीं होगा, है ना। तो मिश्र धातु की प्रतिरोधकता शुद्ध धातु की अपेक्षा अधिक होती है। ताप में परिवर्तन होने के बाद प्रतिरोधकता में भी परिवर्तन की दर कम होती है, अतः उच्च ताप पर इसका शीघ्र ऑक्सीकरण नहीं हो पाता है। ऑक्सीकरण का मतलब पिघलना, या फिर जल के जो जैसे कोई भी धातु में फोर फोर्टी होने के बाद वो पिघल जाता है ना, वो ऑक्सीकरण होना, तो ऑक्सीकरण नहीं होता है। यही कारण है कि इस्त्री या टोस्टर या फिर कोई भी तापन अवयव, कोई भी धातु, कोई भी चीज़ का तापन अवयव जो है वो मिश्र धातु का ही बना होता है, शुद्ध धातु का नहीं बना होता है। क्लियर है? तो मेरे प्यारे बच्चों, आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत संचरण के लिए प्रायः कॉपर या एल्युमिनियम का तार का प्रयोग क्यों किया जाता है? एकदम जस्ट टू कॉपी पिछला क्वेश्चन हमने जिस तरह पढ़ा ना उसी तरह का इसका आंसर आएगा।
कोई भी विद्युत को हम लोग घर में लगाते हैं, इलेक्ट्रिक तार जो भी लगाते हैं, तो उसमें जनरली हम लोग क्या करते हैं, कॉपर, कॉपर का मतलब हो गया तांबा और एल्यूमिनियम, यही तार का उपयोग क्यों करते हैं, दूसरा कोई और तार का उपयोग हम लोग क्यों नहीं करते हैं? मेरे प्यारे बच्चों इसका ये कारण है, इसलिए इसका उपयोग हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि कॉपर और तांबा जो है ये विद्युत का अच्छा चालक है, पहला बात। दूसरा ये कि कॉपर और तांबा का जो प्रतिरोधकता है वो कम है, क्योंकि कोई भी शुद्ध धातु है उसकी प्रतिरोधकता कम होता है, और जिसकी प्रतिरोधकता कम होगा उसमें करंट बहुत अच्छा से फ्लो होता है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छा से जाता है, ठीक है। तो कॉपर तथा एल्युमिनियम सबसे विद्युत का अच्छा चालक होता है। कॉपर तथा एल्युमिनियम की प्रतिरोधकता कम होती है। जब तांबे तथा एल्युमिनियम के तारों में विद्युत प्रेषित होती है तो ऊष्मा के रूप में जो शक्ति है, यानी कि जब करंट पास होता है, जब करंट चलता है तार में, तो उसके तार से क्या होता है कि एनर्जी, ऊष्मा जो है, हीट एनर्जी क्या होता है, रिलीज होता है। तो एल्युमिनियम और कॉपर के तार में ये जो एनर्जी होता है वो कम रिलीज होता है, क्लियर है ना, जिसके कारण इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा नुकसान नहीं होता, इसलिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये, विद्युत शक्ति किसको कहते हैं, that means कि इलेक्ट्रिक पावर, है ना, इसको हम लोग पी से ही इंडिकेट करेंगे, पावर। विद्युत ऊर्जा जिस दर से व्यय होती है, इलेक्ट्रिसिटी का जो भी एनर्जी है वो एनर्जी जिस रेट से व्यय होती है, ख़त्म होती है, नष्ट होती है, उसी को हम लोग विद्युत शक्ति कहते हैं। और विद्युत शक्ति को हम लोग पी से सूचित करते हैं। Then P बराबर फॉर्मूला हो गया डब्लू बटे टी, डब्लू मतलब हो गया वाट और टी मतलब हो गया टाइम, यहाँ पर हमने मेंशन करा, ठीक है ना। और एक फॉर्मूला आप पढ़े होंगे ये कि डब्लू बराबर फॉर्मूला होता है डब्लू बराबर I square R into T, I square R into T W का मान होता है, यानी कि वर्क बराबर या फिर सख्त कार्य बराबर I square R into T, ये आपने नाइन में भी पढ़ा होगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को हम लोग इक्वेट करके आपको समझाते हैं कि ये कैसे आया, ठीक है ना, ये फॉर्मूला। तो P बराबर आपने जस्ट फॉर्मूला पढ़ा W बटे टी, तो W के जगह पर हम लोग लिख सकते हैं कहीं ना कहीं I square R into T, बोलो यस कि नो, और बटे ऑलरेडी नीचे में कितना था टाइम, यहाँ पे आप देखो यहाँ पर इस फॉर्मूले में तो ये था, तो टी से टी कैंसिल आउट हो गया, बोल भाई टी से टी कैंसिल आउट बच हो गया, तो पी बराबर क्या बचा, आई स्क्वायर इंटू आर बचा, है ना। तो यही फॉर्मूला है P equal to I square into R, clear है। अब आप ध्यान देना, हम्म और दूसरा होता है एक फार्मूला आपका W बराबर V इंटू ए, ये भी फार्मूला था। वाट, W से वाट, वाट बराबर वोल्ट इंटू एम्पियर, ये भी फार्मूला होता है, ठीक है ना। और जो विद्युत शक्ति होता है इसका एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक है, W A double T watt. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपके स्क्रीन पर, और इसको हम लोग बहुत बारीकी से समझेंगे। एक के डब्ल्यू एच को वन के डब्ल्यू एच मतलब हो गया एक किलो वाट घंटा को जूल में परिकलित करें तो एक किलो वाट घंटा है। वन के डब्ल्यू एच को हम लोग लिख सकते हैं एक किलो वाट का मतलब हो गया वन वन थाउजेंड वाट, एक किलो वाट का मतलब हो गया एक हज़ार वाट। और घंटा है तो घंटा को हम सेकंड में चेंज करेंगे तो एक घंटा में होता है छत्तीस सौ सेकंड, साठ मिनट गुना साठ सेकंड। तो जब इसको पूरा तरह से गुना करेंगे तो हो जाएगा थ्री सिक्स और इस पर यहाँ तीन जीरो और यहाँ पर दो जीरो यानी पाँच जीरो। जब हम इसको ऐसे करेंगे तो हो जाएगा छत्तीस गुना दस, एक पर पावर पाँच जीरो, है ना जी। और हम अपने मन से यहाँ क्या क्या स्टैंडर्ड फॉर्म फॉर्म में लाए हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म आप नाइन में पढ़े होंगे कि अपने मन से एक अंक के बाद जो है पॉइंट बिठाते हैं, तो वहाँ क्या करते हैं, अपने मन से एक अंक के बाद यदि पॉइंट बिठाएंगे तो दस से गुना करेंगे, दो अंक के बाद यदि पॉइंट बिठाएंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन अंक के बाद यदि दशमलव बिठाएंगे तो एक हज़ार से गुना करेंगे। ऐसा है नाइन में एक प्रॉपर्टी होता है, है ना, ये सभी बच्चे जानते हैं, और जो नहीं जान रहे हैं वो तो वीडियो में अभी समझ ही गए होंगे कि ये होता है। तो थ्री पॉइंट सिक्स है, अब देखिए छत्तीस को हमने थ्री पॉइंट सिक्स लिखा है तो डेफिनेटली अपने मन से एक अंक के बाद गुना की, एक अंक के बाद दशमलव लाए तो एक अंक यानी एक पर एक जीरो को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे यानी दस से, तो हो जाएगा फाइनली थ्री पॉइंट सिक्स इंटू एक पर छः जीरो, और एक पर छः जीरो का मतलब हो गया ten to the power six. Clear है। ये हो गया आपका एक किलो वाट को हम लोग किसमें चेंज कर दिए, जूल में चेंज कर दिए। ओके गाइस, नेक्स्ट, और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है एग्जाम में इसका आता है। क्वेश्चन है, उस युक्ति का नाम लिखें जो किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है। तो किसी चालक के सिरों के बीच में जो विभवांतर बनाती है वो क्या, वो है या तो सेल होगा या तो बैटरी, या तो सेल या तो बैटरी। क्लियर है।
तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है आप लोग का, आप लोग इसी तरह आगे बढ़िए। I hope कि आपको बहुत बढ़िया से समझ में आएगा। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको पहले भी बोला है और अभी भी बोला है कि हम, मैंने कोशिश करा है पूरी जितना भी चैप्टर वाइज नोट्स क्रिएट करने का, और हमारा जो टीम है वो काफ़ी मेहनत करके नोट्स बना भी रहे हैं, ठीक है ना। आपको सभी वीडियो और सभी लेक्चर बिल्कुल फ्री में और PDF भी आपको फ्री में, कोई भी पैसे देने नहीं है। तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन जो है आपके मोबाइल स्क्रीन पर जल्दी ही आ जाए और एट ऑल सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ये करिए। और दूसरा ये कि आपको हमने ये जो भी वीडियो हमने पढ़ा रहा है या फिर जो भी लेक्चर हो रही है अभी, इसका जो लिंक है, इस PDF का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, तो आप जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए इस PDF को और आप बेहतर अपना तैयारी को करिए। और मेरे ख्याल से यदि आपको कोई तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप हमें निश्चित रूप से कमेंट करके बताइए, और हमें आप ये ज़रूर बताइए कि कौन से टॉपिक पे, कौन से चैप्टर पे वीडियो बनाना है, क्योंकि यूँ तो हम अपने मन से सारे ही टॉपिक का वीडियो बना ही देंगे, लेकिन आपको किस टॉपिक का वीडियो का ज़रूरत है वो आप हमें कमेंट करके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिलहाल किसी चालक के सिरों का विभवांतर किन किन बातों पर निर्भर करता है, तो हमने पिछला जो वीडियो है उसमें बताया था प्रतिरोध वाला में, तो किसी चालक का प्रतिरोध जो था चालक तार की लंबाई, चालक तार की मोटाई, चालक तार का जो पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। यहाँ पर बोलता है एक आवश्यक सूत्र देकर स्पष्ट करना है, वही चीज़ है, लेकिन सूत्र देकर स्पष्ट जब हमसे करने के लिए बोला जा रहा है तो हम लोग क्या करते हैं कि ओम का नियम से हम लोग जानते हैं कि किसी चालक के सिरों के बीच का जो विभवांतर है उसमें प्रवाहित धारा का समानुपाती होता है। इसका मतलब भी समानुपाती क्या हो गया, आई। बोला हाँ, ओम का नियम में हमने आपको जस्ट पढ़ाया था। तो यहाँ पर समानुपाती का चिन्ह हटा तो यहाँ पर एक क्या चीज़ आ गया, आर, है ना। तो इसका मतलब जो प्रतिरोध है वो भी मतलब विभवांतर और आई मतलब धारा। प्रतिरोध जो है विभवांतर और धारा दोनों पर क्या करता है, निर्भर करता है। जहाँ आई चालक में प्रवाहित धारा, आर चालक चालक का प्रतिरोध है, अतः भी तथा आई दोनों ही जो है आर भी तथा आई का मान, सॉरी अतः भी का मान आई और आर दोनों पर निर्भर करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कूलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या परिकलित कराएं, है ना जी। एक कूलाम आवेश, में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, ये करना है आपको। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप बहुत बारीकी से ध्यान दीजिएगा तो आपको ये बात समझ में आएगा कि 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb आवेश में इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है वो कितना इलेक्ट्रॉन होती है, वो एक इलेक्ट्रॉन होता। मतलब एक इलेक्ट्रॉन बराबर one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये हमने आपको नाइन क्लास में भी पढ़ा रखा है, है ना। और आप नहीं जानते हैं तो यहाँ से याद रखिएगा कि वन कुलाम आवेश बराबर, सॉरी, वन इले, वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है वो one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। तो चूँकि हम जानते हैं एक ही के नियम से, यदि इतना कुलाम आवेश बराबर एक इलेक्ट्रॉन, तो एक कुलाम आवेश बराबर एक बट्टा एक बट्टा ये पूरा जगह one point six into ten to the power minus nineteen है ना, one point six into ten to the power minus nineteen, देखिए वही चीज़ है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा हमने क्या करा है, डायरेक्ट करा है, तो ये इसमें ध्यान देंगे, यहाँ जो 1.6 था वहाँ से यहाँ पॉइंट था, इस पॉइंट को हम लोग क्या कर लिए, हटा दिए, तो डेफिनेटली ऊपर में 10 से क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, है ना जी। तो हो जाएगा ऊपर में 10 और नीचे में जो है यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों आप ध्यान देंगे तो माइनस नाइनटीन था, है ना। तो ये माइनस नाइनटीन जब है ऊपर चले जाएगा तो रेसिप्रोकल का प्रोसेस में आप जानते हैं कि माइनस नाइनटीन ऊपर जाएगा तो प्लस नाइनटीन हो जाएगा, इसका मतलब ऊपर में हो गया दस गुना दस पर पावर उन्नीस बट्टे नीचे में हो गया सोलह। अब हम क्या करते हैं, दस सोलह को दस से भागा लगाते हैं तो ये कटेगा नहीं, है ना। तो हम क्या कर लिए कि यहाँ दस पर पावर उन्नीस है, इसका मतलब उन्नीस बार जीरो है, तो एक जीरो हटा के यहाँ पर अठारह कर लिए और एक जीरो जो है हम इसमें ट्रांसफ़र कर दिए, तो वो दस का क्या हो गया, एक सौ हो गया, है ना। तो एक सौ को जब सोलह से डिवाइड करेंगे हम लोग तो हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। आप डिवाइड करके देखना, सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे हंड्रेड को सिक्स पॉइंट टू फाइव होगा, into ten to the power eighteen, इतना इलेक्ट्रॉन। एक कुलाम में जो इलेक्ट्रॉन है वो कितना होता है, six point two five into ten to the power eighteen electron. Clear है, आपको समझ में आ जाना चाहिए। और कोई तरह का प्रॉब्लम हो तो आप बेहिचक हमें कमेंट करके बताइएगा और हम आपको इसी तरह अगला वीडियो भी प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए हम लोग कल जो स्टार्ट करेंगे समांतर क्रम और संयोजन, समांतर क्रम संयोजन और श्रेणी क्रम संयोजन को समझेंगे। तब तक के लिए आज हमें इतना ही में इजाज़त दीजिए। फिर अगला पार्ट जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में आई बटन पर या कहीं ना कहीं ज़रूर, यहाँ पर आई बटन होगा ऊपर में, इस जगह आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिएगा, या तो डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक होगा, वहाँ पे भी आप देख लीजिएगा। Part one, part two, part three और जितना भी विभिन्न प्रकार का हमारे चैनल में वीडियो है, काफ़ी सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ से जाके देखिएगा। और हाँ, इसका जो PDF है वो हमने इसमें डाल रखे हैं, तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में जल्दी से डाउनलोड कर लीजिएगा और फिर पूरा पढ़ लीजिएगा। क्लियर है? तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Take care, bye bye.